एक गाव में धनी चंद नाम का एक व्यापारी रहता था, उसकी गिंती शहर के अमीर व्यापारियों में होती थी, लेकिन अब वह केवल नाम का सेट रह गया था, उसका बिजनेस बंध होने की कगार पर आ गया था, बिजनेस में हुए घाटे की वजह से उस पर लोगों का ब बहुत जल्दी यकीन कर लिता था इसलिए उसे मूर्क बनाना बहुत आसान था चतुराई उसके अंदर थी ही नहीं लोगों ने उसके सरल स्वभाव का फायदा उठा कर उसे इस हालत में पहुँचा दिया था उसके कुछ चतुर दोस्तों रिष्टेदारों और अन्य पारियों ने उसके खिलाफ साजिश रच कर उसे अपनी चिकनी चुपडी बातों में ऐसा फंसा लिया कि उसका बिजनेस बंध होने की कगार पर पहुँच चुका था धनी चंद सेट इन चलाक लोगों की बातों को समझ नहीं पाया था लेकिन अब वह अंदर से तूट जिसके कारण सेट हमेशा अपनी हालत के बारे में सोचता रहता और खुद को कोस्ता रहता अब उसके दिन बहुत ही तनाव वाले और उदासी के साथ बीत रहे थे उसकी पतनी अकसर उससे जगड़ा करती रहती अन्य सेट अपना करजा मांगने के लिए हर रोज उसके घर पर आते एक लंबी सेटों की भीड ने उसे बहुत ही ज्यादा गहरे सदमे में डाल दिया था वह अब उन सेटों से बचता बचाता छिपने लगा अपनी इस हालत से परिशान होकर उसने आत्महत्या करने का फैसला किया और वह आत्महत्या करने के लिए दूर एक पहाड़ पूछ रहे हैं यह देखकर सेट को बहुत ही ज्यादा जिध्यासा हुई कुटिया से बाहर आ रहे एक व्यक्ति को उसने रोका और महत्व के बारे में वह पूछने लगा उस व्यक्ति ने सेट धनी चंद की ओर देखा और कहा कि वह महात्मा आसपास के सभी गावों, कस्ब उन्हें मानव स्वभाव के बारे में गहराई से अधियान किया है और इसे समझने में उन्होंने महारत हासिल की है। वह किसी को भी अपनी बात पर सहमत करने के लिए चुटकियों में सहमत कर लेते हैं इसलिए उन्हें चतुर बाबा के नाम से भी जाना जाता है वह व्यक्ति सेठ धनी चंद की ओर देखकर कहता है अगर आपको भी कोई समस्या है तो आप उनसे समाधान पूछ सकते हैं ये कहकर वह व्यक्ति वहां से चला जाता है इसके बाद वह सेठ चुपचाप लोगों की भीड में बैठ गया और अपनी बारी आने का इंतजार करने लगा भीड को खत्म होने में शाम हो गया कि वह हर किसी की बातों पर विश्वास कर ले और जो लोग कहे वही करना शुरू कर दे हर व्यक्ति के अंदर इतनी समझ और चतुराई का होना बहुत जरूरी है इसलिए नहीं कि वह दूसरों का फाइदा उठा सके या उन्हें बेवकूफ बना सके ताकि वह खुद को दूसरे चतुर लोगों की चालों से बचा सके खुद को नुकसान से बचा सके और दूसरे जरूरत मंद लोगों की मदद कर सके इतनी बातें कहने के बाद महात्मा आप कहते हैं कि अब मैं आपको समझाऊंगा कि आप लोगों से जो चाहते हैं, वह कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तुम्हें कुछ ऐसे तरीके सिखाऊंगा, जिनका उपियोग तुम लोगों और परिस्थितियों को नियंतरित करने के लिए कर सकते हो। इसके अलावत तुम्हें यह भी पता चल जाएगा कि धोके बाज लोगों को कैसे पहचाने और उनसे खुद को कैसे बचाए। आप इन लोगों को कैसे पहचानते हैं जो अधिक बातें समझते हैं। आपको उन लोगों पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि ये लोग विश्वास की कमी को पूरा करने के लिए बहुत सारे शब्दों का उपियोग करते हैं। आपको उन पर ध्यान देने की कोई आवश्यक्ता नहीं है, क्योंकि वे अपने जूट की वजह से आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं, जो लोग एक ही बात को बार बार कहते हैं, वो जूटे हो सकते हैं, ऐसे लोगों के कई उदाहरण हैं, ताकि आप उनकी चिकनी चुपड़ी बातों पर भरोसा कर सकें, जिस व्यक्ती से आप बात कर रहे हैं, उसे जानने का असली तरीका यह है, कि आपको वह जो कुछ भी कहते हैं, उसे एक बार दोबारा अवश्य सुनें, जिस तरह से वे अपनी कहानी सुनाते हैं, उससे आपको पता चल जाएगा, क आपसे भी जूट ही बोलेगा, साथ ही आपको ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए, जो दावा करते हैं कि उनके पास पहले बहुत पैसा था, जो अब डूब गया है, जिस से पता चलता है कि जिस से आप बात कर रहे हैं, वह जूट बोल रहा है, हाँ, ऐसा हो सकता है, क उस व्यक्ति से सलाह लेना बुद्धिमानी नहीं है, आपको ऐसे आयोगी लोगों से भी सावधान रहने की आवश्यक्ता है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति महत्वपूर्ण चीजों की देखभाल करने में सक्षम नहीं है, तो ऐसे लोग अपने बिजनेस या काम को संभाल नहीं सकते हैं, एक समझदार व्यक्ति अपनी जरूरी समस्याओं पर अधिक ध्यान देता है, बेकार की चीजों पर नहीं, एक और वह व्यक्ति जो हमेशा अपनी बात दोहराता है और बार बार कसम खाता है, वह व्यक्ति जूटा होता है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों पर भ रखनी चाहिए कि लोग वही चाहते हैं जो उन्हें कभी नहीं मिल सकता। इसलिए अगर आप ऐसा चाहते हैं कि किसी काम को पूरा करने के लिए आप उसे बार-बार करें और आप उसे हासिल कर सकते हैं जो खुद फायर नहीं जा सकता। इसके लिए तुम्हें दो नियमों प अब तक देखें, अब जब तक वह आपकी नियंतरण में आ जाता है, तो देखिए, कितना दुख होता है, जब आप उसे वह देना बंद कर देते हैं, जो वह चाहता है, जब भी आपको लगता है कि वह आपको हलके में ले रहा है, इसलिए जो आपने उसे दिया था, उसे वा आप एक ऐसे व्यक्ति से बात कर रहे हैं, जिसमें बुद्धी की कमी है सच तो यह है कि जो व्यक्ति यह मानता है कि वह कुछ नहीं जानता वह अंतता सबसे बुद्धिमान होता है और जीतता है यदि आप अपने आसपास के लोगों और स्थितियों पर नियंतरन रखना जानते हैं तो सबसे अच्छा तरीका विनम्र और नम्र होना है इससे पता चलता है कि आप बाहर के लोगों से जगड़ा नहीं करना चाहते हैं अपनी शारिरिक भाषा को विनम्र रखें एक बार जब लोगों को पता चल जाए कि आप बहुत कुछ जानते हैं आपकी सफलता और विफलता का उपयोग आपके विरुद्ध किया जाएगा आपकी असफलता पर आपका अपमान होगा और आपकी सफलता पर लोग आपसे नफरत करने लगेंगे और जब आप लोगों के सामने ये दिखाते हैं कि आप सब कुछ जानते हैं तो लोगों को समझाने की तरकीब अधूरी रह जाती है लोग आप पर उनका उपयोग करने का आरोप लगा सकते हैं और वे आपको अपनी योजना के साथ आगे बढ़ने का मौका दिये बिना ही मना कर देंगे। लोग हमारे निर्दोश, अज्यानी और विनम्र होने के कारण हम पर संदेह नहीं करते हैं। कि हम उनसे काम ले रहे हैं, जो व्यक्ति अपनी भावनाओं और जज़बातों को छुपाने में माहिर होता है, वो दूसरे लोगों को आसानी से अपने वश में कर सकता है। जब लोगों को लगेगा कि आप विनम्र हैं और जगडालू स्वभाव के नहीं हैं, तो वे आगे आकर आपकी मदद करना चाहेंगे। कि उसे बहुत कुछ सीखना है, लेकिन जो व्यक्ति यह सोचता है कि वह बहुत कुछ जानता है, वह आसानी से मूर्ख बन जाता है। साथ ही एक ग्रहस्त होने के नाते, आपको इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि आपका पैसा कहां जा रहा है। और उस महनत की कमाई को तब तक खर्च न करें, जब तक आपको उस पैसे के बदले में वह न मिल जाए, जो आप चाहते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप सामान लिये बिना पैसे देते हैं, तो धोखा मिलने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसा भी हो सकता है कि अगर किसी ने आपका पैसा पहले ही ले लिया है, तो वह अपना वादा नहीं निभाएगा। इसलिए सुरक्षित रहने के लिए उस व्यक्ति को पैसे देने से पहले सावधानी बढ़ते हैं, जो चीज आप उससे पाना चाहते हैं, उसे प्राप्त करें। चौथा नियम, लोगों को समझाने का सबसे अच्छा तरीका यह जानना है कि आप किसका मन बदल सकते हैं और किसका नहीं। वैसे में आपका सारा समय और धैर्य बरबाद हो जाएगा। इसके अलावा जब भी आप ऐसे व्यक्ति को बदलने की कोशिश करेंगे, तो वह आपसे बहस करेंगा। चाहे आप कुछ भी करें, आप कभी भी ऐसे व्यक्ति के मन को नहीं बदल पाएंगे। आपको अपनी बहस शुरू होने से पहले ही प्रयास करना बंद कर देना चाहिए और याद रखना चाहिए कि केवल आप ही उन लोगों को बदल सकते हैं, जो आपको पसंद करते हैं और आपका सम्मान करते हैं। इसलिए यदि आप किसी को बदलना चाहते हैं, सबसे पहले इसके साथ अच्छे संबंध स्थापित करें और इससे दोस्ती करें। इतना कहकर महात्मा कुछ देर रुके और फिर आगे कहने लगे। जो आपके कमरे का इस्तिमाल कर सकता है। बावनाओं के साथ कैसे खेलना है। सब ही उसे सबसे गरीब समझते हैं। आप इसके बिना काम नहीं कर सकते लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता है। वह आपको सिर्फ यह आश्वासन देता है कि आप उसके बिना जीवन की कलपना नहीं कर सकते हैं। इस तरह जितना अधिक आप उन पर निर्भर होते जाते हैं, उतना ही अधिक उनका आप पर नियंत्रन बढ़ता जाता है। और वे आपसे अपना काम करवा लेते हैं। चटा तरीका एक चतुर व्यक्ति हमेशा यह कोशिश करता है कि कि किसी भी बड़े काम का श्रेय हमेशा उसे ही मिले। तारीफ तो उसकी ही होनी चाहिए, चाहे कोई कुछ भी करे, लेकिन तालियां सिर्फ उसके लिए हैं, इसलिए वे ज्यादा से ज्यादा लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित करना चाहते हैं। अधिक से अधिक लोगों को अपने साथ जोडने के लिए चतुर लोग अकसर सबसे कठिन काम दूसरों को सौप देते हैं और आसान काम अपने पास रख लेते हैं, लेकिन सारे काम का श्रेय खुद लेने की कोशिश करते हैं। सातवां तरीका एक धोखेबाज आपका सबसे अच्छा दोस्त होने का दिखावा करेगा। वह दिखाएगा कि आपका उससे बहतर दोस्त नहीं हो सकता। इस तरह से आपके सभी रहस से जानने की कोशिश करेगा और गलत पर समय वह उनका उपयोग आपके खिलाफ एंड बार सोचें क्योंकि दुनिया में सबसे खतरनाक चीज एक धोखेबास दोस्त है इसलिए ये पहचानना सीखें कि कौन दोस्त है और कौन नहीं आठवा तरीका अधूरी जानकारी दें एक धोखेबास व्यक्ति आपको केवल उतनी ही जानकारी देगा जितनी वह आपसे जानना चाहता है कारण क्योंकि वह चाहता है कि आप सिर्फ ये बातें जाने वह कभी भी आपके साथ पूरी बातें साजह नहीं करेगा वह सबसे महत्वपूर्ण चीजें छिपाएगा ताकि समय आने पर वह उनका उपयोग कर सके और सारा श्रेय ले ले या अपना काम जान बूज कर ऐसा कर रहा है ये उसकी इच्छा पर निर्भर करता है दस्वा तरीका वे ऐसा दिखावा करते हैं जैसे उन्हें कुछ भी पता नहीं है वे सबसे निर्दोश हैं हालांकि उन्हें उस समय उस घटना के बारे में सब कुछ पता है लेकिन फिर भी वे आपके म जिम्मेदारियों से बच सके जितना उन्हें मिल सकता था उससे अधिक काम के बोज से दूर रहे वे जान बूज कर ऐसा करते हैं ताकि कोई उन पर ध्यान न दे और वे महान चीजों से बच सके ग्यारहवां तरीका दूसरों पर उंगली उठाना या दोश देना एक चतुर व्यक्ति हमेशा अपने हाथ खाली रखना चाहेगा अर्थात उसे कोई कड़ी महनत या अधिक जिम्मेदारी नहीं निभानी पड़ेगी इसलिए वह दूसरों पर उंगली उठाता रहता है कि मुझे यह काम ठीक से नहीं आता वह इस बात को भली भांती जानते हैं यह वही कहेगा जो दूसरा व्यक्ति उससे सुनना चाहता है और वह ऐसा तब तक करेगा जब तक उसका काम पूरा ना हो जाए इसके बाद वह लोगों के सामने उसी व्यक्ति की आलोचना करेगा और उसकी कमी को दूसरे लोगों के सामने जाहिर करेगा तेरहवा और आखिरी तरीका बताते हुए महात्मा कहते हैं ऐसा व्यक्ति जो अपने फैसलों को नियंतरित करने की कोशिश करता है। सबसे पहले एक धोखे बाज और चालाक व्यक्ति बनने की कोशिश करेगा। आपका सबसे अच्छा दोस्त और शुबचिन तक उसके बाद जब उसे विश्वास हो जाएगा कि आपने उस पर आँख मूंद कर भरोसा करना शुरू कर दिया है तो वह आपके फैसले खुद लेने की कोशिश करेगा। वह आपको ये महसूस कराएगा कि उसने आपके लिए जो फैसले लिये हैं उससे आपको फायदा होगा। चतुर व्यक्ति को फाइदा होने वाला है तो ये थे वो तरीके जिन से आप लोगों को अपनी बात मनवाने के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं और चतुर और धोखे बाज की पहचान कर सकते हैं। इसके बाद वह फिर से एक अच्छा वयापारी बन गया। उम्मीद है आपको इस कहानी से एक अच्छी सीख मिली होगे। ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और इस कहानी को अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस कहानी से कुछ सीखने को मिल सके और हमें सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली कहानी में एक और नई सीख और नए मेसेज के साथ। धन्यवाद।